Direct Selling Rules 2021 जो स्पेशली Direct Selling Industry के लिए रूल्स एंड Guidelines भारत के राजपत्र में शामिल किए गए। पहले हम बोलते थे ना, जागो ग्राहक जागो, लेकिन अब ये रूल्स और Guidelines के हिसाब से अब हम बोल सकते हैं कि जागो कंपनी वालों जागो, ये रूल्स और Guidelines के हिसाब से ही चलो, राइट। सबसे पहला सवाल, Direct Selling Rules 2021 क्यों बनाए गए हैं और ये क्या है, राइट। ऐसा जवाब ये है कि जो ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स और Guidelines आए हैं ना, ये डिस्ट्रीब्यूटर और कंज्यूमर्स के पक्ष में ही है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि रूल्स, Guidelines और एक्ट में क्या डिफरेंस होता है और ये क्या होता है। Guidelines का सीधा सा मतलब ये होता है कि एक रास्ता दिखाना, एक गाइडेंस देना कि आपको इस रास्ते पर चलना है, ये होती है Guidelines. एंड उस Guidelines के अकॉर्डिंग आप काम करते हैं एथिकली। फिर आती है रूल्स की बात, तो इन Guidelines को ही फॉलो करने के लिए ही रूल्स बनाए जाते हैं। एंड इन Guidelines के अकॉर्डिंग अगर आपको काम करना है तो आपको ये रूल्स फॉलो करने होंगे, ये वो रूल्स आपको देते हैं। रूल्स के बाद एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ आती है, उसको बोलते हैं एक्ट। एक्ट यानी कि कानून, जो हमारे भारत के संविधान में एक्ट्स यानी कि कानून, उस एक्ट में ही लिखा होता है कि आपको ये रूल्स का, ये Guidelines का पालन करना है। तो देखो, दुनिया में जितना भी काम हो रहा है ना, वो चाहे ट्रेडिशनल बिजनेस हो या डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस हो, सारे की सारे बिजनेस पिरामिड पर ही चलते हैं। सारे ट्रेडिशनल बिजनेस भी पिरामिड बेस्ड ही होते हैं। फॉर एग्जांपल, कोई भी एक कंपनी है जो प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करती है और कस्टमर तक अपने प्रोडक्ट कैसे पहुंचाती है, टॉप पर एक कंपनी रहती है, फिर उस कंपनी के नेशनल स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर्स रहते हैं, फिर उसके बाद रीजनल डिस्ट्रीब्यूटर्स रहते हैं, फिर उसके बाद होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर्स रहते हैं, उसके बाद जो रिटेलर्स डिस्ट्रीब्यूटर्स रहते हैं, रिटेलर्स डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू कंज्यूमर्स तक उन, उस कंपनी का प्रोडक्ट पहुंचता है, राइट। तो ये जो बीच के डिस्ट्रीब्यूटर्स रहते हैं, ये इनको इनका कमीशन मिल जाता है काम का, और जो प्रोडक्ट है कंपनी का वो कस्टमर तक पहुंच जाता है। ये सारे ट्रेडिशनल बिजनेस ऐसे ही चलते हैं। तो ये क्या हो गया, एक लीगल पिरामिड स्ट्रक्चर बन गया, राइट। और जो इलीगल और गलत तरीके से पिरामिड स्कीम्स चलाती है वो कंपनी कैसी होती है, वो कंपनी क्या होती है, वो मैं समझाता हूँ। तो देखो, टॉप पर कंपनी रहती है, अब वो कंपनी के नीचे नेशनल एजेंट्स रहते हैं, फिर रीजनल ऐसे एजेंट्स रहते हैं, फिर रिटेलर वाले एजेंट्स रहते हैं और नीचे जो भोले भाले कस्टमर्स रहते हैं उनको वो गलत सर्विसेज जो वैल्यूएबल नहीं है, मनी तो लेती है लेकिन उस मनी के बदले वैल्यू नहीं देती है और प्रोडक्ट भी देती है तो प्रोडक्ट भी मनी की जितना वैल्यूएबल प्रोडक्ट नहीं होता है, तो वो वो कस्टमर को देती है एजेंट्स के थ्रू। अब ये कंपनियां क्या करती है कि ज्वाइनिंग और पैकेजेस के नाम पर लोगों से पैसे लूटती हैं और नए नए लोगों को, भोले भाले लोगों को ये ज्वाइनिंग के नाम पर एजेंट्स बनाती है और फिर उनको डबल सैलरी और ट्रिपल सैलरी का लालच देती है। ये सारी कंपनियां मनी सर्कुलेशन और पोंजी स्कीम्स वाली कंपनियां होती हैं जो गलत और इलीगल तरीके से काम करती हैं। इसी तरह ये कंपनियां, इलीगल कंपनियां भी एक इलीगल पिरामिड और स्कीम्स बनाती हैं। तो ये इलीगल पिरामिड हो गया। ये कंपनियां अपने कस्टमर से पैसे लेती है और उस पैसे की, उस मनी की वैल्यू ज़रा भी नहीं देती है, यानी कि वैल्यू ऑफ मनी बिल्कुल ज़ीरो। तो ये होती है एक लीगल पिरामिड स्कीम्स और एक इलीगल पिरामिड स्कीम्स, यानी सारे बिजनेसेस तो पिरामिड स्कीम्स से ही चलते हैं। तो जो रूल्स और गाइडलाइंस आए हैं ना, उससे ये कंपनियां, जो इलीगल कंपनियां, ये नहीं चलेगी और लोग धोखाधड़ी से भी बचेंगे। जो कंपनियां ओवर प्राइसिंग कर रही है और जो उसके क्लाइंट्स और कस्टमर्स है उनको वैल्यू नहीं दे रही है, तो वैसी कंपनियां अब नहीं चलेगी। जब आप इस एबंडमेंट और ड्राफ्ट में पढ़ोगे तो इसमें लिखा हुआ है कि सभी कंपनियां जो प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बेस्ड डायरेक्ट सेलिंग कंपनियां हैं उनके लिए ये रूल्स बनाए गए हैं। Direct Selling Rules 2021 के अकॉर्डिंग जो भी आप बेच रहे हो तो मनी के अकॉर्डिंग उस जो बेचने वाली चीज़ है ना, उसकी वैल्यू भी मनी के अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए, उसके बेस पर ही उसकी वैल्यू होनी चाहिए। अब सवाल ये है कि ये जो Direct Selling Rules 2021 आया है, इसमें जो गाइडलाइंस और रूल्स आए हैं, क्या ये इस इंडस्ट्री को, Direct Selling Industry को फ़ायदा पहुंचाएंगे कि इस इंडस्ट्री को और डेवलप करेंगे? ये सवाल है। अभी गवर्नमेंट ने ये रूल्स और ये direct selling consumer protection act 2021 जो बनाया है, ये इस इंडस्ट्री को डेवलपमेंट करने के लिए ही बनाया है। सबसे अच्छी बात तो ये है कि अब सरकार भी इस इंडस्ट्री को और इस इंडस्ट्री की इम्पोर्टेंस को समझ रही है। गवर्नमेंट खुद इस इंडस्ट्री के बारे में सोच रही है, तभी तो गवर्नमेंट ने ये ड्राफ्ट तैयार किया है ताकि हम अच्छे से जान सकें कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। इस एक्ट में कंपनियों के लोकेशंस और कंपनियों के डॉक्यूमेंटेशंस, रजिस्ट्रेशंस के बारे में भी लिखा हुआ है। According to direct selling rules 2021 कंपनियों के लोकेशंस, फिजिकल लोकेशंस वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। सभी लीगल पेपर्स और जो रजिस्ट्रेशन है वो सभी होना चाहिए और वो सारे कस्टमर्स के इनवॉइसेस में भी होना चाहिए। आपके पास सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। कंपनी के पास उसका memorandum of association, article of association, PAN number, GST number, ITR reports और ऑडिट रिपोर्ट्स, ये सभी डॉक्यूमेंट्स उस कंपनी के पास होने चाहिए। कंपनी के अंदर जो भी आ, उसके डायरेक्ट सेलर्स काम कर रहे हैं उन सभी का डाटा भी कंपनी के पास होना चाहिए। और आपके पास जो भी प्रोडक्ट्स है उस प्रोडक्ट्स का ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट्स भी होना ज़रूरी है। According to direct selling rules 2021 सभी कंपनियों के उसके डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास आईडी कार्ड का होना भी ज़रूरी है। कंपनी को आईडी कार्ड इशू कराना कंपलसरी है और सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स के आईडी कार्ड भी जब भी इशू होंगे जब उन डिस्ट्रीब्यूटर्स का केवाईसी डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होंगे, वेरिफिकेशन उनका कंप्लीट होगा। तो ये था Direct Selling Rules 2021 के बारे में जो अभी भारत सरकार ने डायरेक्ट सेलिंग कंपनियों के लिए जारी किया है।